So hey guys, welcome back to Unacademy plus. तो गाइस, जैसा कि आप सबको पता है, मेरा नाम Mirtunjay Jaiswal है और आप सभी लोग मुझे जानते हो मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। और आज मैं Unacademy Plus पर मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ UP triple S C junior assistant को लेकर। जी हाँ दोस्तों, <coughs> UP triple S C junior assistant का आप सभी को एग्जाम पता है कि चार जनवरी को आपका एग्ज़ाम है और काफ़ी सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कि सर जो चार जनवरी को एग्ज़ाम होने वाला है, सबसे बड़ा सवाल आया Safe Score को लेकर के सवाल आया है। और आपके पास जो ये मुश्किल से आठ दिन दस दिन बचे हुए हैं, बहुत ज़्यादा दिन तो आपके पास नहीं बचे हैं, इधर देखा है चार पाँच दिन बचा है, चार पाँच दिन उधर बचा है, तो आठ दिन मान सकते हैं टोटल आपके पास बचा हुआ है। तो इन आठ दिनों में क्या प्रिपरेशन की जाए, तो ऐसे बहुत सारे सवाल यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद Safe Score मैंने आपको बता ही दिया है और क्या स्ट्रेटेजी लगानी है, तो आज के इस वीडियो में उन सब चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। इसके बाद और जो आगे आने वाली वैकेंसी है, beo की वैकेंसी, काफ़ी लोग शायद तैयारी कर रहे होंगे, या वन विभाग या कंप्यूटर ऑपरेटर, तो उन सब चीज़ों के ऊपर भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। लेखपाल की वैकेंसी कब तक आएगी, सब चीज़ों के ऊपर हम लोग यहाँ पर आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और प्लीज़ अगर आप UPPCS इस चैनल पर नए हैं तो ये जो Unacademy का चैनल है इसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी आप सभी को मेरे अलावा चार से पाँच और जो बड़े-बड़े एजुकेटर्स हैं, आप देख सकते हैं कौन-कौन एजुकेटर हैं, उन सब की जो वीडियोज़ हैं, उन सब की जो लाइव स्ट्रीम है, लाइव क्लासेस हैं, देखने को मिलती रहेंगी। और यहाँ पर अब मेरी भी, मेरे चैनल पर तो आएंगी आएंगी, बट यहाँ पर भी आपको अब, अ, बहुत सारी क्लासेस आपको देखने को मिलती रहेंगी जो इंपॉर्टेंट होंगी आपकी। समझ में आ रहा है ना सर? इसके अलावा दोस्तों आप सभी को पता है कि मैं Unacademy Plus पर भी इस समय लाइव पढ़ा रहा हूँ। मेरा नाम Mirtunjay Jaiswal है, इस नाम से मैं पढ़ाता हूँ। और अगर आप इस कोड का यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और मैं आपको वहाँ पर रीजनिंग की क्लास, हिंदी की क्लास तो आपको दे ही रहा हूँ, साथ ही साथ यूपीजी के, ये तो तीन चीज़ें मैं आपको वहाँ पर कवर करवा रहा हूँ। तो इसके अलावा मेरे अलावा और भी कम से कम थर्टी प्लस एजुकेटर्स हैं जो कि आपको पढ़ा रहे हैं। तो अगर आप प्लस में आते हैं तो आपको मेरे अलावा ये जो और भी थर्टी एजुकेटर्स हैं UPPCS या UP triple S C category के, सारे के सारे टीचर्स को आप लोग पढ़ सकते हो, सारे के सारे टीचर्स को आप लोग लाइव देख सकते हो। क्लियर है? तो यहाँ पर अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ना मत भूलिएगा, बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पर देखने को मिलने वाली हैं। तो सीधे आप लोग आप आज के इस टॉपिक पर आते हैं भाई, UP triple S C junior assistant का जो बेसिकली आपका एग्जाम होने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। अब देखो भाई, आपको पता है, आपके जो भी सवाल है आप लोग वो भी पूछते हुए चलेंगे, आप लोग दे दीजिएगा सवाल। तो देखो यूपी पी आपका जो ट्रिपल एस सी का एग्जाम होने वाला है किसका भाई, जूनियर असिस्टेंट का। अब देखो जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम आप सभी को पता है चौबीस को होने वाला था, पोस्टपोन होकर के आपका चार जनवरी को हो गया। कब हो गया दोस्तों आपका? चार जनवरी को हो गया। तो इससे कोई मतलब कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता है कि इससे आपको बहुत ज़्यादा टाइम मिल गया, आप तैयारी कर लेंगे। बट जो भी चीज़ें आपके पास मिली आप उसका यूज करिए। कुछ लोग सो रहे होंगे, कुछ लोग आप यूज कर लेंगे, तो जो लोग उसमें उस, अ, समय को यूटिलाइज कर ले जाएंगे वो उनको ज़्यादा फ़ायदा मिल जाएगा। अब देखो आपके पास आज हो गया सत्ताईस तारीख, आज कितनी तारीख हो गया भाई, सत्ताईस तारीख हो गया है। तो आज की डेट से अगर देखा जाए तो, अ, आपके पास जो भी दिन बचे हुए हैं, अब आप यहाँ पर कोई बुक लेकर के नहीं पढ़ सकते, तो आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हो, प्रैक्टिस सेशन कर सकते हो। तो अभी मेरी Unacademy पर मैं स्पेशल क्लास में जो फ्री वाली क्लास है वहाँ पर भी आपको प्रैक्टिस सेट रोज़ करवा रहा हूँ, प्लस में भी करवा रहा हूँ। तो प्लस में तो आपको करवा ही रहा हूँ, स्पेशल में भी करवा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देखते रहिए। उसके अलावा जो अगर हम बुक्स की बात करते हैं तो आप घटना चक्र पढ़ सकते हो। देखो घटना चक्र के बारे में आपको बताया था, घटना चक्र की तरफ से जो बुक आई हुई है टो सीरीज, आप टो सीरीज़ को कर लो। और ज़रूरी नहीं है कि आप जूनियर असिस्टेंट का ही टो सीरीज करके जाओ। इसके पहले अभी आपका मंडी परिषद का एग्जाम हुआ था, इसके पहले आपका लोअर पीसेस का एग्जाम हुआ था, उसके पहले आपका वीडियो का एग्जाम हुआ था। तो जितने भी आपके, अगर आपके पास टो सीरीज पहले के रखे हैं, अगर आपने तैयारी की है तो आपने खरीदी होंगी, तो अगर आपके पास वो सारी टो सीरीज पड़ी हुई है तो आप उन सभी को कलेक्ट कर लीजिए और सारे के सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो हैं जीके का अगर आप करंट अफेयर उसमें छोड़ दोगे तो जितने भी आपके यहाँ पर प्रैक्टिस सेशंस आपके हिंदी के क्वेश्चन हैं और आपके रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं और आपके जो जीके जीएस के सॉरी हिंदी के क्वेश्चन, रीजनिंग क्वेश्चन और आपका जो जीके जीएस यूपी जी के क्वेश्चन है, आप वहाँ से प्रिपेयर कर सकते हो। इसके अलावा मैंने यूपी जीके की खुद ही इतनी सारी क्लासेस आपको दे रखी हैं कि आपको उसके मतलब उसके बाहर पढ़ने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अगर हम बात करते हैं हिंदी के बारे में तो हिंदी तो मैंने आपको इतना सारा पढ़ा दिया है कि उसके बाहर पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। बट अभी आपको क्या करना है कि ज़रूरी नहीं है कि आप लोग सिर्फ जूनियर असिस्टेंट का ही पढ़ो, क्योंकि जूनियर असिस्टेंट का एक प्रैक्टिस सेट है, मॉक टेस्ट है और आपको जो पेपर का जो पैटर्न होता है ना भाई, वो हर तरह से उठाता है। अगर आप UPPCS का देखिए, UPPCS लेवल की अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस उठा लोगे, प्रीवियस ईयर जो UPPCS के क्वेश्चन है अगर आप उनको उठा लोगे तो वही क्वेश्चन आपको सीधे सीधे कभी-कभी इसमें रख दिए जाते हैं। तो आप UPPCS में जो आपके क्वेश्चन पूछे गए थे जीके का, जो आपका जीके क्वेश्चन पूछा गया है नॉर्मल लेवल का, बहुत ज़्यादा अभिकथन और अभिकारण वाला मत देखिएगा, जो आपके नॉर्मल लेवल क्वेश्चन पूछे गए थे आप उसको उठा लो, आप उसको पढ़ डालो, आपको वहाँ से चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा रीजनिंग मैंने आपको बता ही दिया, रीजनिंग की तैयारी कैसे करनी है। देखो रीजनिंग अभी आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर पाओगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो उतना ज़्यादा प्रैक्टिस करते चलो। काफ़ी लोग कहते हैं सर रीजनिंग में आप बता दीजिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो अगर हम रीजनिंग में इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करते हैं तो देखो कैलेंडर से आपका एक से दो क्वेश्चन आएगा, क्लॉक से एक क्वेश्चन आ सकता है, और ब्लड रिलेशन से देखो ब्लड रिलेशन की बात करते हैं तो यहाँ से दो क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। ब्लड रिलेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो <clears throat> ब्लड रिलेशन से आपके दो क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके बाद जो आपका ये टॉपिक बचता है अभिकथन, अभिकारण, ये सारे वाले जो टॉपिक्स बचते हैं यहाँ से भी आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। तो अभिकथन, अभिकारण, ये पांच क्वेश्चन आपका यहाँ से बनने वाला है, ये समझ के चलिए। तो तीस क्वेश्चन में आपकी जो चार टॉपिक है तो पंद्रह क्वेश्चन तो आपके इन्हीं चार से पाँच टॉपिक से आपके बन जाएंगे। उसके बाद आपका जो कोडिंग डिकोडिंग हो गया, एना-, <clears throat> एनालिसिस हो गया, आपका एनालॉजी हो गया, वहाँ से आपके क्वेश्चन तो हर बार बनते हो तो बनते ही बनते रहते हैं। उसके सारे प्रैक्टिस सेट मैंने आपको ऑलरेडी करवा रखे हैं, तो उसकी टेंशन बिल्कुल मत लीजिए और आप लोग बस ऐसे ही तैयारी करते रहिए। अब बात कर लेते हैं जिसके लिए आप लोग सबसे इंपॉर्टेंट Safe Score के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई Safe Score पेपर में क्या करना है क्या नहीं करना है वो चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। अगर हम Safe Score के बारे में बात करते हैं, पेपर में क्या करना है क्या नहीं करना है, अगर इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं तो वो सबसे इंपॉर्टेंट, इसको देखिएगा। देखो इसके पहले जो आपका एग्जाम हुआ था आपका चालीस नंबर का पेपर हुआ था, टोटल अस्सी क्वेश्चन आए थे और आपका थर्टी वन थर्टी टू के आसपास आपका जो कट ऑफ है गया था, समझ में आ गया ना। तो अगर इस एग्जाम की बात करते हैं तो आपका एक सौ तीस क्वेश्चन है और पैंसठ नंबर का होने वाला है, एक सौ तीस ये क्वेश्चन है और आपका ये पैंसठ नंबर का पेपर होने वाला है। तो आपको अगर हम बताते हैं किसी भी कैटेगरी से हो आप, जनरल कैटेगरी की बात करेंगे हम लोग, ओबीसी कैटेगरी की बात करते हैं हम लोग, एससी एसटी कैटेगरी की बात करते हैं, फीमेल्स की बात करते हैं, सभी कैटेगरी को अगर हम लेकर के चलेंगे तो आप ये मान के चलो कि अगर आप जनरल ओबीसी में हैं तो आपको 50 प्लस टारगेट करके चलना है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और पेपर बहुत ज़्यादा टफ नहीं आएगा, इतना मैं आपको अभी से बता दे रहा हूँ। पेपर जूनियर असिस्टेंट का है, इसके बाद अभी आपका टाइपिंग टेस्ट भी है, तो बहुत ज़्यादा टफ पेपर जो है नहीं आने वाला है। तो जनरल और ओबीसी की बात करते हैं तो 50 प्लस आप लेकर चलिएगा। एससी और एसटी की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, अगर हम लोग एससी और एसटी की बात करते हैं, इन कैटेगरीज की बात करें तो एससी और एसटी कैटेगरी में भी आप ये मान के चलो 45 प्लस और फीमेल कैटेगरी बात करते हैं तो 48 प्लस, इतना टारगेट आप लोग लोग लेकर के चलेंगे। ये नंबर की बात कर रहे हैं, यानी कि क्वेश्चन की बात करें तो ये आप 100 प्लस क्वेश्चन आपको करना है 130 में से, और आपको यहाँ पर 90 प्लस क्वेश्चन करना है, और यहाँ पर आपको 95, 96 प्लस क्वेश्चन आपको लगभग लगभग करना पड़ेगा। क्लियर है? तो इतना आप टारगेट लेकर के चलेंगे तभी आपका कुछ अच्छा वहाँ पर होने वाला है। तो ये Safe Score आप लोग लेकर चलिएगा। क्लियर है? इसके अलावा अगर आपके कोई भी और भी सवाल होते हैं, कोई भी चीज़ें होती हैं, बचती हैं, Safe Score मैंने आपको बता दिया, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या रखनी है आपको, क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, हिंदी तो मैंने आपको इतना सारा करवा ही दिया है कि बस प्रैक्टिस करिए, हिंदी की जितनी प्रैक्टिस हो सकती है उतना ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, हिंदी आपको वहाँ से प्रिपेयर हो जाएगा और <clears throat> जो भी चीज़ें आपको वहाँ पे प्रिपेयर हो जाएंगी। और अगर आप हमको Unacademy Plus पर पढ़ना चाहते हैं तो ये भाई आप लोग ज़रूर आओ, और ये हमारा कोड है। इस कोड के अलावा अगर आप इस कोड का यूज करेंगे dear Guruji ten, D E A R dear Guruji ten, अगर इस कोड का आप यूज करेंगे तो आपको भी टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो आप लोग जरूर आइए, एक बार देखिएगा जरूर। और जो चीज़ें हैं आपके जो भी सवाल है आप कमेंट करके बताइएगा, और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाले और भी मेरे जो स्पेशल सेशंस हैं, मेरे अलावा और भी जो एजुकेटर्स के स्पेशल सेशन हैं वो मिलते रहें, और तो आपको वहाँ पर हर चीज़ें देखने को मिलती ही हैं। तो अगर आपके कोई भी सवाल है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बता पूछिएगा, मैं आपको ज़रूर उसका जवाब दूंगा। इसके अलावा बस आज के इस वीडियो में बस आपको ये छोटी सी दो तीन चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट जो है आपको बतानी थी। तो आपको ये वीडियो जो है कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और आपके कोई भी सवाल है आप लोग मेंशन करना मत भूलिएगा। तो अभी के लिए भाई बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।